Hello friends, welcome to study dimag se। आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल study dimag se पर बहुत बहुत स्वागत है। चलिए सभी अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। जल्दी से शेयर कर दीजिए ताकि आपके जितने भी फ्रेंड्स यहाँ पर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो सभी फ्रेंड्स यहाँ पर आ सके और इस क्लास को पढ़ सकें। ठीक है, यूपीएससी, यूपीपीसीएस, डीआरडीओ और आपकी Delhi Police, UP Police बहुत इंपॉर्टेंट क्लास रहने वाली है ये आपकी परीक्षा के नज़रिए से। ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए ये क्लास है। ठीक है, आपके सभी एग्जाम में जो भी है जिनमें जीके आती है उसमें आपके पॉलिटी, हिस्ट्री और साइंस से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। कंप्यूटर के क्वेश्चंस भी आपके आ रहे हैं। तो उसी वजह से आज हम लोग लेकर के आए हैं भूगोल का एक छोटा सा टॉपिक, जिनमें हम जानेंगे झीलों के बारे में कि झील जो है किस राज्य में कौन सी झील है, किस झील को किस नाम से जाना जाता है। इससे रिलेटेड एक छोटा सा टॉपिक है, छोटी सी क्लास रहेगी, तो सभी अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। फिर स्टार्ट करते हैं इस क्लास को। बहुत मजा आएगा आज की क्लास में आप लोगों को। I hope कि आप सभी आंसर दे पाएंगे, क्योंकि बड़े ही प्यारे प्यारे क्वेश्चन, छोटे छोटे और बड़े अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं और बहुत ही बेसिक जो कि आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। एक से दो नंबर का क्वेश्चन आ जाता है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट भी है, तो ज़रूर इस क्लास को अटेम्प्ट कीजिए शुरू से लेकर के लास्ट तक। छोटी सी क्लास है, सभी दोस्तों के साथ पहले इसे शेयर कीजिए, उसके बाद स्टार्ट करेंगे क्लास। टाइम हो चुका है, डेली सात बजे आपकी क्लास होती है, सात बज चुके हैं। एंड जो बच्चे हमारे साथ नए जुड़ रहे हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। जिन बच्चों को पीडीएफ चाहिए वो पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, टेलीग्राम पर जाइए, यहाँ पर study dimag se सर्च कीजिए, यहाँ पर आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी। ठीक है, बाकी सात बजे यहाँ पर आपके एमसीक्यू के क्वेश्चंस हो रहे हैं, तो आप डेली टाइम पर आ जाए कीजिए, एमसीक्यू के क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए। और अगर आपको टॉपिक बनाना है तो टॉपिक के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर आपको टॉपिक मिल जाएगा, उससे आप नोट्स बना सकते हैं। जब आप एक नोट्स तैयार करेंगे तब आपकी स्टडी जो है वो और भी अच्छे तरीके से हो सकती है। ठीक है, तो नोट्स भी बनाइए, क्वेश्चन आंसर यहाँ पर अटेम्प्ट कीजिए। इसके अलावा पीडीएफ अगर चाहिए तो पीडीएफ के लिए टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं आप। चलिए, तो बिना कोई टाइम वेस्ट करते हुए आप लोगों ने अगर शेयर कर दिया है अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को, तो स्टार्ट कर लेते हैं आप क्लास को। सभी इस क्लास पर फोकस करें। फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर आ चुका है। इस क्वेश्चन को आपको पढ़ना है, चारों ऑप्शन देखने हैं, राइट आंसर अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। फर्स्ट क्वेश्चन इंग्लिश और हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में है, सारे ही क्वेश्चन आपके दोनों ही लैंग्वेज में होंगे। ठीक है, तो इसमें आपको लैंग्वेज की कोई दिक्कत नहीं रहने वाली है। जिस जो बच्चे जिस बच्चे का जो सब्जेक्ट है, जो साइड है, ठीक है, उससे आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। चलिए, तो फर्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, अष्टामुदी झील किस राज्य में स्थित है? ए, बी, सी या फिर ऑप्शन डी, बताइए राइट आंसर क्या होगा।
पंजाब, उड़ीसा, केरल या फिर Andhra Pradesh. A B C D चार ऑप्शन आप सभी के सामने, इंग्लिश में भी है। जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या होगा। अगर आप जानते हैं राइट आंसर तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए और बताइए कि अष्टामुदी झील किस राज्य में स्थित है, कौन से स्टेट में है, जल्दी बता दीजिए। ए बी सी या फिर ऑप्शन डी। तो जिन बच्चों ने यहाँ पर सिलेक्ट किया है चारों में से केरल को, उनका होता है बिल्कुल right answer. Option number C select करने वालों का हो चुका है बिल्कुल राइट आंसर। ऑप्शन सी जो लोग बता रहे हैं उनका राइट आंसर होगा, अदरवाइज रॉन्ग हो जाएगा। ठीक है, तो जिनका रॉन्ग हुआ या जिन लोगों को नहीं मालूम था वो लोग याद रख लेंगे। अगला क्वेश्चन आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भितरकनिका मैंग्रोव झील कौन से स्टेट में है? ए बी सी या फिर ऑप्शन डी। मध्य प्रदेश, जम्मू कश्मीर, कर्नाटका या फिर Odisha. A B C D चार ऑप्शन, जल्दी बताइए राइट आंसर क्या होगा इसका। जिन बच्चों को राइट आंसर पता है जल्दी से क्लिक करके बता दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। सभी के आंसर आने चाहिए, जल्दी से बताइए क्लिक करके। तो जो बच्चे यहाँ पर सिलेक्ट कर रहे हैं ओडिशा ऑप्शन नंबर डी, उनका होगा बिल्कुल right answer. Option number D select करने वालों का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो इन झीलों के नाम को और किस राज्य में है ये आपको अच्छे से याद रख के चलना है, ताकि अगर आपके एग्जाम में आए तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो और गलत आंसर करके ना आए। क्वेश्चन नंबर थ्री आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। क्वेश्चन है भोज सागर झील किस राज्य में स्थित है? बताइए भोज सागर लेक कौन से स्टेट में है? ए बी सी या फिर option D. Madhya Pradesh, option number B Uttar Pradesh, option number C Arunachal Pradesh and option number D Himachal Pradesh. तो जो बच्चे यहाँ पर क्लिक कर रहे हैं मध्य प्रदेश को, उनका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए सिलेक्ट करने वालों का होता है बिल्कुल राइट आंसर। इसी के साथ हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। ऐसे ही देखते रहिए, पढ़ते रहिए और करते रहिए study dimag se. नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर आ चुका है, इस क्वेश्चन को पढ़िए और बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। चिल्का लेक किस स्टेट में है? ए बी सी या फिर ऑप्शन डी असम, राजस्थान, मध्य प्रदेश या फिर ओडिशा। ए बी सी या फिर option D. Question number four जल्दी सिलेक्ट करके बताइए राइट आंसर क्या होगा। चिल्का लेक किस स्टेट में है? ए बी सी या फिर ऑप्शन डी। सभी जल्दी जल्दी सिलेक्ट कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। और अगर क्लास आपको अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। आपका लाइक हमारे लिए बहुत ज़्यादा जोश देता है और आगे भी आपके लिए हम ऐसे ही मेहनत करते रहें। इसके लिए ज़रूरी है कि आप कमेंट करें, लाइक करें, अपना फीडबैक भी दें साथ में और आगे आने वाली क्लासेस को भी अटेम्प्ट करते रहें। ठीक है, और अपनी स्टडी अच्छे से करें, यही हमारा मेन मकसद है, आपको एग्जाम तक लेके जाना और एग्जाम क्लियर करवाना, आपको जॉब दिलाना। चलिए, तो यहाँ पर जिन बच्चों ने सिलेक्ट किया है ओडिशा, ऑप्शन नंबर डी उनका होगा बिल्कुल right answer. Option D select करने वालों का हो चुका है बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर जल्दी बताइए, हिपोल लेक किस स्टेट में है? ए बी सी या फिर ऑप्शन डी। राइट आंसर जल्दी सिलेक्ट करके बताइए, हिपोल लेक कहाँ पर लोकेटेड है? ए बी सी या फिर ऑप्शन डी। त्रिपुरा, पंजाब, असम या फिर तमिलनाडु। तीन ऑप्शन, सॉरी चार ऑप्शन आप सभी के सामने। राइट आंसर क्लिक करके बताइए राइट आंसर क्या होगा। हिपोल लेक किस स्टेट में है? ए बी सी या फिर ऑप्शन डी। तो जिन बच्चों ने यहाँ पर सिलेक्ट किया है असम को, उनका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी बताने वालों का हो चुका है बिल्कुल सही उत्तर। इसी के साथ बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका इसी से रिलेटेड है। ईस्ट कोलकाता वे, वेटलैंड्स लेक किस राज्य में है? ए बी सी या फिर ऑप्शन डी। जल्दी बताइए कौन सा वाला राइट आंसर होगा। ईस्ट कोलकाता वेटलैंड्स लेक किस स्टेट में स्थित है? अगर आपको पता है राइट आंसर तो बता दीजिए कि कौन सा वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा। ए बी सी या फिर ऑप्शन डी। जिन बच्चों ने यहाँ पर सिलेक्ट किया है पश्चिम बंगाल, उनका होता है बिल्कुल right answer. Option number B West Bengal बताने वालों का बिल्कुल राइट आंसर हो चुका है। ऐसे ही देखते रहिए, पढ़ते रहिए, करते रहिए study dimag se, और अलग अलग टॉपिक के लिए डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पर आपको और भी टॉपिक मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आ चुका है, इसका आंसर बताइए। जो बच्चे पॉलिटी पढ़ना चाहते हैं, पॉलिटी से रिलेटेड सारी क्लास यहाँ पर आपको मिलेंगी, डिस्क्रिप्शन में जाइए, देखिए राष्ट्रपति से रिलेटेड आपसे जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं, राष्ट्रपति से रिलेटेड बहुत क्वेश्चन है आपके सामने। राष्ट्रपति कौन होते हैं, कैसे बनते हैं, क्या योग्यता होती है उनके पास, क्या शक्ति होती है, और इनसे रिलेटेड बहुत से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। क्वेश्चन एक दो ही होता है, लेकिन ये टॉपिक काफ़ी बड़ा है, ठीक है। तो मैं कहूँगी राष्ट्रपति का टॉपिक, संसद का टॉपिक, लोकसभा, राज्यसभा और संसद की समितियां, इनसे रिलेटेड जो भी आपके क्वेश्चन बनते हैं वो सभी मैंने आपको कंप्लीट करा रखे हैं। तो आप उन सभी के नोट्स ज़रूर बनाइए और उसके बाद बहुत जल्द आपके लिए फिर से एक बार हम लोग स्टार्ट करेंगे नए सिरे से पॉलिटी के सारे क्वेश्चंस, ठीक है। तो उसके लिए आप लोग रेडी रहिए और रेडी रहने के लिए आपको टॉपिक क्लियर करना पड़ेगा। तो सारे टॉपिक जल्दी से आप लोग क्लियर कर लीजिएगा, नोट्स बना लीजिएगा। फिर उसके बाद जैसे ये क्वेश्चन है ऐसे ही क्वेश्चन आंसर आएंगे। I hope कि आप लोग सभी क्वेश्चन के आंसर अच्छे से दे पाएंगे जब आप पढ़ कर रखेंगे, ठीक है। तो जो बच्चे यहाँ पर आंसर कर रहे हैं पंजाब, उनका बिल्कुल राइट आंसर हो चुका है। ऑप्शन नंबर ए सिलेक्ट करने वालों का होता है बिल्कुल राइट आंसर। इसी के साथ बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट आ चुका है आप सभी की स्क्रीन पर, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। होकड़ा लेक किस स्टेट में है? ए बी सी या फिर ऑप्शन डी, बताइए जल्दी। क्वेश्चन नंबर एट आ चुका है और आपको बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा।
होकड़ा लेक किस स्टेट में है? डैम से रिलेटेड भी मैंने आपको सारे क्वेश्चन करा सकते हैं, करा रखे हैं, ठीक है। कौन सा डैम किस राज्य में है, किस नदी पर है, ये सारी चीज़ें हमने क्लियर कर, तो डैम वाला क्वेश्चन भी ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। डैम वाली क्लास ले लीजिएगा क्योंकि क्वेश्चन एक नहीं है, वहाँ भी पच्चीस से तीस क्वेश्चन लगभग मैंने करा रखे हैं, तो आप वो क्लास भी ज़रूर अटेम्प्ट कीजिएगा क्योंकि आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं, ठीक है। डैम से रिलेटेड, रिवर से रिलेटेड, लेक से रिलेटेड आपके काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं। तो चलिए, जिन बच्चों ने यहाँ पर सिलेक्ट किया है होकड़ा लेक के लिए ऑप्शन नंबर ए को उनका होता है बिल्कुल राइट आंसर, ठीक है। तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए बताने वालों का हो चुका है बिल्कुल राइट आंसर, जम्मू कश्मीर बताने वालों का। इसी के साथ हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर आ चुका है, क्वेश्चन नंबर नाइन, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है कंजली लेक किस स्टेट में है, ए बी सी या फिर ऑप्शन डी, बताइए राइट आंसर क्या होगा। Kanjli lake is in which state? Punjab, Rajasthan, Odisha या फिर Bihar, A B C D. तो जो बच्चे यहाँ पर सिलेक्ट कर रहे हैं पंजाब, उनका हो जाएगा बिल्कुल right answer. Option number A select करने वालों का हो चुका है बिल्कुल सही। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर, इस क्वेश्चन को पढ़िए और बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है केवला देव नेशनल पार्क किस स्टेट में है, ए बी सी या फिर ऑप्शन डी, बताइए राइट आंसर क्या होगा। Keoladeo national park is located in which state? Punjab, Rajasthan, Tamil Nadu या कर्नाटका। ऑप्शन बताइए राइट क्या होगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना आंसर दीजिए, जल्दी से बता दीजिए राइट आंसर क्या होगा। जिन बच्चों ने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है राजस्थान को, उनका हो चुका है बिल्कुल right answer. Option B select करने वालों का बिल्कुल राइट आंसर हो चुका है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन आप सभी की स्क्रीन पर, बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है कोरेलू लेक किस स्टेट में है, ए बी सी या फिर option D. E in which state is the Kolleru lake located? A B C या फिर ऑप्शन डी, आंध्र प्रदेश, झारखंड, तेजगढ़ या फिर त्रिपुरा। जल्दी बताइए राइट आंसर क्या होगा, ए बी सी या फिर ऑप्शन डी। तेजगढ़ नहीं है यहाँ पर आपका, ठीक है, चंडीगढ़ ले लीजिए आप। खैर जो भी है इसे आप कट ही कर दीजिए, ठीक है, ये क्योंकि आपका ऑप्शन नहीं है। चलिए अब ऑप्शन आपके सामने बचते हैं तीन, A B D, A B या फिर ऑप्शन डी। सी आपका आंसर नहीं है, ठीक है, जो बच्चे यहाँ पर सी बता रहे हैं उनका रॉन्ग हो जाएगा। तेजगढ़ नहीं है ऑप्शन में।
जिन बच्चों ने ऑप्शन ए सिलेक्ट किया है उनका बिल्कुल राइट आंसर है आंध्र प्रदेश बताने वालों का बिल्कुल होता है राइट आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आ चुका है आप सभी के पास और इस क्वेश्चन को पढ़िए, बताइए राइट आंसर क्या है। क्वेश्चन है लोकटक लेक किस स्टेट में है? मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय या फिर असम? ए बी सी या फिर ऑप्शन डी, बताइए। Loktak lake is located in which state? Manipur, Tripura, Meghalaya, Assam. Manipur बताने वालों का होता है यहाँ पर बिल्कुल right answer. Option number A select करने वाले बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बताने वालों का, अदरवाइज रॉन्ग हो जाएगा जो बच्चे और कोई ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। ठीक है, तो याद रखिएगा लोकटक लेक मणिपुर में। और अब आपको बताना है क्वेश्चन नंबर थर्टीन आ चुका है। क्वेश्चन है पॉइंट कैलीमेरे जो झील है ये किस राज्य में है? ए बी सी या फिर ऑप्शन डी। जल्दी बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। In which state is Point Calimere lake? A B C या फिर ऑप्शन डी। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ए बी सी या फिर ऑप्शन डी। हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश या फिर तमिलनाडु। तो जिन बच्चों ने यहाँ पर सिलेक्ट किया है तमिलनाडु को, उनका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बताने वालों का होता है बिल्कुल सही उत्तर। चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आप सभी के पास आ चुका है। बिना कोई देरी करते हुए क्वेश्चन को फटाक से पढ़िए और झटाक से आंसर दीजिए। क्वेश्चन है पोंग डैम झील किस राज्य में स्थित है? ए बी सी या फिर option D. Pong Dam lake is located in which state? Uttar Pradesh, Bihar, Himachal Pradesh या फिर झारखंड। राइट आंसर जल्दी से क्लिक कर दीजिए अपने कमेंट बॉक्स में, जल्दी से क्लिक करके बताइए। जिन बच्चों ने यहाँ पर सिलेक्ट किया है हिमाचल प्रदेश, उनका होता है बिल्कुल right answer. Option number C बताने वालों का हो चुका है बिल्कुल सही उत्तर। इसी के साथ बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आप सभी की स्क्रीन पर, इस क्वेश्चन को पढ़िए और बताइए राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है रेणुका झील किस राज्य में स्थित है? जल्दी बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। Renuka lake is located in which state? Punjab, Haryana, Odisha या फिर हिमाचल प्रदेश। अगर आप जानते हैं राइट आंसर तो क्लिक करके बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। अगर आपको मालूम है तो बिना कोई देरी करते हुए जल्दी क्लिक कर दीजिए। ए बी सी या फिर ऑप्शन डी हिमाचल प्रदेश क्लिक करने वालों का बिल्कुल हो चुका है राइट आंसर।
जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी सिलेक्ट किया है उनका बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 16 आप सभी की स्क्रीन पर इस क्वेश्चन को पढ़िए और बताइए राइट आंसर क्या है। क्वेश्चन है, रोपड़ झील किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश या फिर पंजाब? अगर आप जानते हैं सही उत्तर तो कमेंट बॉक्स खोलिए, कमेंट करिए और बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है, रोपड़ झील किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश या फिर ऑप्शन नंबर डी है पंजाब। जल्दी सिलेक्ट करके बता दीजिए राइट आंसर क्या होगा, ए बी सी या फिर ऑप्शन डी। तो बिल्कुल जो बच्चे यहाँ पर सिलेक्ट कर रहे हैं ऑप्शन नंबर डी को, उनका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी बताने वाले बिल्कुल राइट आंसर हो चुका है आपका। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 17 बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर क्वेश्चन है, रुद्र सागर झील किस राज्य में स्थित है? मणिपुर, त्रिपुरा, नागालैंड या फिर मिजोरम। अगर आप जानते हैं सही उत्तर तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए राइट आंसर क्या होगा। रुद्र सागर झील किस राज्य में स्थित है? मणिपुर, त्रिपुरा, नागालैंड या फिर Mizoram. Rudra Sagar lake is located in which state? Manipur, Tripura, Nagaland, Mizoram. तो जिन बच्चों ने सिलेक्ट किया है त्रिपुरा, उनका हो चुका है बिल्कुल right answer. Option number B select करने वालों का होता है बिल्कुल सही उत्तर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 18 आप सभी के सामने, जल्दी से क्लिक कर दीजिए राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है, सांभर लेक आ, किस स्टेट में है? ए बी सी या फिर ऑप्शन डी, बताइए जल्दी से। Sambhar lake is located in which state? Rajasthan, Gujarat, Jharkhand, none of these. जल्दी बताइए, फोर ऑप्शन आप सभी के सामने, जल्दी से क्लिक कर दीजिए राइट आंसर क्या होगा, ए बी सी या फिर ऑप्शन डी। झील बताना है आपको, सांभर झील के बारे में पूछा है, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन, आपके एग्जाम में पहले भी ये क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। तो जल्दी से बता दीजिए राइट आंसर क्या है। राजस्थान सिलेक्ट करने वालों का हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर, ऑप्शन ए बताने वालों का होगा बिल्कुल सही उत्तर, अदरवाइज जो लोग बी सी डी बता रहे हैं उनका हो जाएगा रॉन्ग, ठीक है। तो ए बताने वालों का बिल्कुल राइट आंसर हो चुका है। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 बता दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है, स्तंभ कोटा झील किस राज्य में स्थित है? The Pillar Kota lake is located in which state? Money Madhya Pradesh, sorry Madhya Pradesh, option number B Gujarat, option number D Orissa, option number C है उड़ीसा और ऑप्शन नंबर डी है केरल। ओके चलिए बताइए राइट आंसर क्या होगा, ए बी सी या फिर ऑप्शन डी, जल्दी सिलेक्ट कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर 19 आप सभी के सामने, the Pillar Kota lake is located in which state? Madhya Pradesh, Gujarat, Odisha, otherwise option number D है केरला। तो जो बच्चे यहाँ पर सिलेक्ट कर रहे हैं केरल, उनका हो जाएगा बिल्कुल right answer. Option number D बताने वालों का होता है बिल्कुल सही उत्तर। इसी तरह से देखते रहिए, पढ़ते रहिए और करते रहिए study dimag se. अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। अगर क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं तो लाइक कर दीजिए और अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ। आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन, जल्दी से क्लिक कर दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है, सुरीसार मनसार झील कहाँ स्थित है? ए बी सी या फिर option D. Where is Surisar Mansar lake located? A B C option D.
ए कह रहा है Arunachal Pradesh, option number B पर है सिक्किम, ऑप्शन नंबर सी पर है पांडुचेरी, ऑप्शन नंबर डी पर है जम्मू एंड कश्मीर। बताइए राइट आंसर क्या होगा। जितने भी बच्चे यहाँ पर लाइव देख रहे हैं सभी आंसर देने की पूरी पूरी कोशिश करें। तो जो बच्चे यहाँ पर सिलेक्ट कर चुके हैं जम्मू एंड कश्मीर, उनका हो जाएगा बिल्कुल right answer. Option number D बताने वालों का होता है बिल्कुल सही उत्तर। चलिए बहुत अच्छे, अब तक आप हमारे साथ बने रहे, शुरू से लेकर के लास्ट तक आप लोगों ने क्लास को अटेम्प्ट की, बहुत अच्छा लगा। इतनी लंबी क्लास नहीं थी, छोटी सी क्लास थी, ठीक है। तो I hope कि आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी है तो अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए कि क्लास कैसी लगी, अच्छी लगी, कितनी अच्छी लगी, किस चीज़ की कमी थी, आपके हिसाब से क्वेश्चन और ज़्यादा होने चाहिए थे या इतने ही काफ़ी हैं। और इसके अलावा बताइए आपको क्या चाहिए, सब कुछ यहाँ पर आपको अवेलेबल कराया जाएगा। वैसे तो हमने ऑलरेडी ही आपको काफ़ी कुछ अवेलेबल करा रखा है, ठीक है। पीडीएफ के लिए आपके पास टेलीग्राम है, ठीक है, टेलीग्राम पर जाइए, यहाँ से आप पीडीएफ लीजिए। इसके अलावा आप अगर नोट्स बनाना चाहते हैं तो नोट्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ पर आपको हर एक टॉपिक और हर एक सब्जेक्ट मिल जाएगा। केवल यहाँ पर आपको जीके नहीं पढ़ाई जा रही है और ना ही केवल आपको यहाँ पर जियोग्राफी पढ़ाई जा रही है, ठीक है। Polity, geography, economic, history, science, computer, reasoning, math, सारे ही टॉपिक मिलेंगे आपको और इंग्लिश भी मिलेगी। डिस्क्रिप्शन में जाकर के देखिए, आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। हमारी पूरी एसजीएस टीम आपके लिए बहुत अच्छे से मेहनत कर रही है। फिलहाल लॉकडाउन होने के बाद से थोड़ा सा कमी आ गई है, बट जल्द से जल्द हम इसे दोबारा से कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। बाकी इसके अलावा ऑलरेडी आपको काफ़ी कुछ यहाँ पर उपलब्ध कराया गया है। तो अगर आप कर रहे हैं एग्जाम की तैयारी, अगर नहीं पढ़ा है आपने अब तक कुछ भी, तो जाइए डिस्क्रिप्शन में और पढ़िए। इंग्लिश राजेंद्र सर ने पढ़ाया है, बहुत अच्छा पढ़ाया है, आपके एग्जाम में आए हुए सारे क्वेश्चन भी उन्होंने सॉल्व कराए हैं और साथ में आपको पढ़ा भी रखा है, ठीक है। आपके ईडियम्स वगैरह भी उन्होंने क्लियर करा ही रखे हैं और जो भी आपके एग्जाम में इंग्लिश में आता है सब कुछ पढ़ाया है उन्होंने। मैथ्स में आपके गोपाल सर, अमित सर, इन सभी ने आपके लिए काफ़ी मेहनत की है, ठीक है। तो ज़रूर आप पढ़िएगा। इसके अलावा कंप्यूटर तो हमारी पूजा मैम ने आपको पूरा कोर्स ही कंप्लीट करा रखा है, तो कंप्यूटर का एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो यहाँ से बाहर से आए, ठीक है। तो यहाँ का पर अगर आप कंप्यूटर की सारी क्लासेस अटेम्प्ट कर लेते हैं, एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा एग्जाम में, ठीक है। तो I hope कि आपको अच्छा लगा होगा। पॉलिटी के लिए मेरी पूरी पूरी क्लास आपके सामने है, जाइए और उस क्लास को अटेम्प्ट कीजिए। पॉलिटी से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिए, आपको आपके लिए हर एक डाउट को क्लियर किया जाएगा, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं फिर अगली क्लास में। Thank you so much, आप लोगों ने इतना टाइम दिया एंड हमारे साथ बने रहे। Thank you for watching. Channel को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, अगली वीडियो आएगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ओके, और अगर क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर तो कर ही दीजिए ताकि आपके दोस्तों का भी भला हो जाए और हमारा भी हौसला डबल हो जाए। So thank you so much. देखते रहिए, पढ़ते रहिए, करते रहिए study dimag se।